पच्चीस हजार रुपए का बजट है और आपको Moto Edge 50 Fusion ने कंफ्यूजन में डाल के रखा है कि ये किस तरीके का डिवाइस है। तो यार चिंता फिकर नॉट, क्योंकि यार इसको मैंने पिछले पंद्रह दिनों से डेली ड्राइवर बना के यूज करा है। इसके अंदर अपना सिम लगाया हुआ है, ए टू जेड सभी चीजें पूरी टेस्ट कर ली है ताकि आपको इसके बारे में फुल टू बता पाऊं, क्योंकि यार इस प्राइस रेंज के अंदर आपको यार यहाँ पे OnePlus Nord CE 4 भी मिल जाता है, nothing phone 2a भी मिल जाता है। But who does the better job, आपके प्राइस हिसाब से कौन सा सही आता है। सबसे पहले प्राइसिंग ही बता देता हूं, क्योंकि इक्कीस हजार रुपए से कार्ड ऑफर वगैरह लगा के आप ये Moto Edge 50 Fusion को खरीद सकते हो। तीन कलर में ये अवेलेबल मिलता है। और सबसे पहले ना बॉक्स की बात करूंगा, मतलब लिटरली अनबॉक्सिंग नहीं की बात करने वाला हूं, बॉक्स की। भाई इसके बॉक्स के अंदर तगड़ी वाली फ्रेगनेंस आती है, जैसे ही फर्स्ट टाइम आप लोग निकालोगे ना, सूंघ के इसको देखना, बहुत ही सही फ्रेगनेंस है। और जहां पे मैं इसको रखता हूं सारे मोबाइल को एक साथ, इसके बॉक्स की फ्रेगनेंस ने उस जगह पूरा तहलका मचा रखा है। बहुत ही सही चीज है, अलग सी चीज है, तो मैंने सोचा चलो आपको मेंशन कर देता हूं। लेकिन यार जो फोन है उसके ऊपर आते हैं। सबसे पहले देखो, इतना मैं जरूर से बोलूंगा, थोड़ा सा मैं बायस जरूर से फील हो सकता हूं बिल्ड और डिजाइन की तरफ, क्योंकि मैं लिटरली बताऊंगा moto का यार यहाँ पे जो बैक पैनल है लेदर फिनिश वाला खास करके, और इस कलर में खास करके मेरे को पर्सनली बहुत ज्यादा पसंद आता है। चाहे वो यार नथिंग से कंपेयर करूं, चाहे मैं यहाँ पे नॉर्ड से कंपेयर करूं, इन दोनों से बहुत ज़्यादा बेटर मुझे लगता है। इसकी दो तीन वजह है। देखो, एक सबसे अच्छी कि यार बैक में जो लेदर फिनिश की इनकी फील है क्वाइट गुड वाली आती है, मतलब प्रीमियम फील आपको इसके अंदर ज़रूर से मिल जाएगी। अगर आप ऐसा डिवाइस ढूंढ रहे हो जिसमें प्रीमियम फील आनी चाहिए टच करने के बाद, इसके अंदर पूरी तरीके से आती है। अब ऑफकोर्स अगर आप कवर लगा के यूज़ करोगे तो वो फील चली जाएगी। मैंने जितना भी डिवाइस को यूज़ करा है बिना कवर के यूज़ करा है और उसका नतीजा भी मैंने झेला है, क्योंकि दो तीन बार फ़ोन मेरे से गिरा और एक बार तो भाई रोड पे फ़ोन गिर गया कॉन्क्रीट वाली, और आगे इसके अंदर कोई भी स्क्रीन प्रोटेक्टर नहीं आता है। बट गोरिल्ला ग्लास फाइव की प्रोटेक्शन मिलती है, लेकिन स्क्रीन प्रोटेक्टर तो था नहीं, तो खरोच ऊपर जरूर से लग चुकी है एकदम डीपर ग्रूव्स वाली। तो वो चीज जरूर से ध्यान रखना कि यार प्रोटेक्शन ऑलवेज कैरी करो तो ज़्यादा अच्छा यहाँ पे रहती है चॉइस। बट यार एक अच्छी चीज़ यहाँ पे मैं बताऊंगा, जैसे बिल्ड और डिज़ाइन है, कर्व्स के साथ आता है, तो वन हैंड यूज जो है आप इसके अंदर बहुत ही सही तरीके से कर सकते हो। वेट भी इसका अंडर 180 ग्राम रखा हुआ है, तो वन हैंड यूजेस भी है, बहुत ही ईजिली हो जाता है, ना ज़्यादा बड़ा है ना ज़्यादा चौड़ा है, ईजिली आपके पाम में भी फिट हो जाएगा। जैसे कि अगर मैं नथिंग से कंपेयर करूं तो नथिंग चौड़ा भी मिल जाता है, थोड़ा बल्कियर साइड में भी है। इवन not से भी कंपेयर करूंगा तो हल्का यहाँ पे रहता है। नॉट में तो यार प्लास्टिक की वाली फील आती है, वो फील आपको यहाँ पे moto के अंदर नहीं मिलेगी। बट ऑफकोर्स जो बिल्ड है वो प्लास्टिक ही यहाँ पे बनी हुई है। ओवरऑल मेरे को तो पर्सनली ये कलर बहुत ज्यादा पसंद है, इवन इसका बिल्ड और डिजाइन भी बहुत ही सही लगा है। बट एक और भी अच्छी चीज है कि इसके अंदर I P sixty eight की वाटर रेजिस्टेंट वाली रेटिंग मिल जाती है। अब ये रेटिंग तो यार इस प्राइस रेंज के अंदर और कोई प्रोवाइड नहीं कर रहा है moto के अलावा, और इस रेटिंग का मतलब यही है कि आप इसको पानी के अंदर डिप कर सकते हो, पानी की अगर छींटा वगैरह भी चली जाए तो कोई इसमें कोई समस्या नहीं आनी चाहिए। बट याद रखना, मैं हर वीडियो में बताता हूँ आईपी रेटिंग है तो इसका मतलब ये नहीं है कि अगर फोन में कोई दिक्कत आएगी ही नहीं, दिक्कत आ सकती है और कंपनी इस दिक्कत के ऊपर आपको वारंटी नहीं देगी। ये moto के साथ भी है, ये आईफोन के साथ भी है, ये अनदर जो भी ब्रांड है सबके साथ ये सेम चीज रहती है। तो I P sixty eight rating देख के ये मत सोचने लगना कि यार स्विमिंग पूल के अंदर जाके अब मैं अच्छी वाली वीडियो शूट करूंगा और मेरे डिवाइस को कुछ भी होगा तो मैं यार चेंज करवा लूंगा, ऐसा नहीं होता है। एंड ऑफकोर्स इसके अंदर आपको three point five M M jack नहीं मिलेगा, अब तो वो आजकल टाटा बाय बाय हो चुका है। लेकिन इसके अंदर जो डुअल स्पीकर मिलता है डॉल्बी एटमॉस के साथ मिलता है, क्वाइट लाउड हो जाता है एंड क्वाइट बेसियर म्यूजिक भी यहाँ पे निकाल के देता है। अच्छा है, सेगमेंट के हिसाब से मुझे यार ऑडियो की ट्यूनिंग है वो काफी ज्यादा बेहतरीन लगी है। But of course don't expect much better haptics, मतलब यार जो वाइब्रेशन मोटर है वो गुर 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 वाले आपको इसके अंदर मिलेंगे, तो वो नॉर्मल से यहाँ पे मेरे हिसाब से यहाँ पे रहते हैं। बट यार जो डिस्प्ले है वो चीज इसकी मुझे बहुत ही ज्यादा सही लगी है। कर्व डिस्प्ले यहाँ पे आपको मिल जाती है six point six seven inch की, यहाँ पे ये पी ओलेड 144 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ आती है। स्मूथनेस भी आपको यहाँ पे इसके अंदर अच्छी मिल जाएगी। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर के साथ है, क्विकली अनलॉक हो जाता है, अनलॉकिंग लॉकिंग में कोई भी दिक्कत ऐसा फील नहीं हुई है। बट कर्व डिस्प्ले है तो बेजल्स वगैरह भी आप देखोगे तो एकदम पतले वाले साइड में आपको मिल जाते हैं और प्रीमियम फील तो जरूर से कर्व डिस्प्ले की यहाँ पे निकल के आती है। ये भाई आपके ऊपर है, बट जरूर से यार do let me know कि आपको यार फ्लैट डिस्प्ले ज्यादा पसंद है कि कर्व डिस्प्ले ज्यादा कम पसंद है। कमेंट सेक्शन में जरूर से जाओ, अपनी टिप्पणी दो, और देने जा रहे हो तो वो लाइक वाला बटन मेरी रिक्वेस्ट है कि उसको भी ज़रूर से दबा दो, और सब्सक्राइब नहीं किया है क्योंकि ऐसी फुल रिव्यू वीडियोस वगैरह आपके लिए बनाता हूँ, बहुत मेहनत लगती है, तो वो भी यार ज़रूर से कर देना। दिल को बहुत ज़्यादा अंदर से खुशी मिलती है। लेकिन हाँ, अंदर से खुशी नहीं, अंदर से हम बाहर जाएंगे और अगर हम इसकी पीक ब्राइटनेस भी देखें तो 1600 निट्स की आती है, एच बी एम 1200 निट्स की इसकी रहती है। आउटडोर विजिबिलिटी में ऐसा कोई दिक्कत नहीं आई है मुझे। डायरेक्ट सनलाइट के अंदर भी यार बहुत ही सही तरीके से विजिबल हो रहा था। आउटडोर में एकदम डायरेक्ट धूप में भी अलग अलग एंगल से भी मैंने देखा। बट एक चीज जरूर से आपको मैं बताऊं, इसके अंदर एच डी आर का सपोर्ट नहीं मिलेगा। यूट्यूब के अंदर भी देख लो एच डी आर का सपोर्ट नहीं है, ऑफकोर्स नेटफ्लिक्स या प्राइम वीडियो के अंदर भी नहीं मिलता है। तो अगर आप हायर क्वालिटी क्वालिटी में कंटेंट स्ट्रीम करना चाहते हो तो इसके अंदर वो आप नहीं कर पाओगे। बट जो 4K content है अच्छी क्वालिटी में निकल के आता है, कलर्स वगैरह की ट्यूनिंग भी ठीक है, हल्के से हाँ थोड़ी सी सैचुरेटेड साइड में जरूर से कॉन्ट्रास्ट का नेचर भी अच्छा है। बट यहाँ पे व्यूइंग एंगल भी देखोगे वो भी ऑफकोर्स आपको अच्छा मिल जाता है। डीप ब्लैक्स पी ओलेड के यहाँ पे ओवरऑल अच्छे रहते हैं। अब इसके अंदर कोई भी ग्रीन लाइन वगैरह वाला इशू moto के डिवाइस में एज सच फेस नहीं हुआ है, इसके अंदर भी होपफुली कभी भी नहीं आएगा। बट आप बिल्कुल भी मिस नहीं करोगे वो है इसकी नेटवर्क कनेक्टिविटी। 5G बैंड बहुत सारे भतेरे इसके अंदर मिल जाते हैं, 5G कनेक्टिविटी बहुत तगड़ी मिल जाती है। इसके अंदर कॉलिंग भी ट्राई करी वो भी बेहतरीन मिल जाती है, मतलब इतनी अच्छी है ना कि बार इंडोर के अंदर मैंने इसमें हॉटस्पॉट चला के अपने लैपटॉप में इंटरनेट चलाया है, इतनी तगड़ी मिलती है। इंडोर के अंदर फोर जी प्लस भी अच्छे से आ रहा था, फाइव जी भी आ रहा था, तो नेटवर्क कनेक्टिविटी में कोई समस्या नहीं है। इवन इसके अंदर ट्रेडिशनल वाला प्रॉक्सिमिटी सेंसर मिलता है, तो कॉलिंग के टाइम पे भी आपको कोई भी समस्या इसके अंदर नहीं फेस होने वाली है। इवन एनएफसी का भी सपोर्ट आपको बाबू भैया इसके अंदर मिल जाता है, तो वो भी एक अच्छी चीज यहाँ पर रहती है, क्योंकि यार ये चीज वन प्लस स्किप कर देता है। कैसी प्राइसिंग में वन प्लस ने निकाला है मेरे को समझ में नहीं आता है, बट मेरे को समझ में आता है कि इसकी परफॉर्मेंस कैसी है, क्योंकि इसके अंदर स्नैपड्रैगन सेवन एस जेन टू वाला फोर नैनोमीटर बेस्ड प्रोसेसर मिलता है, बट UFS 2.2 की स्टोरेज के साथ। रीड एंड राइट स्पीड देखो कम साइड में थोड़ी सी रहती है, बट ऑन पेपर स्कोर देखो AnTuTu, Geekbench, CPU throttling अच्छे यहाँ पे निकल के आते हैं, कोई समस्या नहीं है। लेकिन जो सबसे बड़ी चीज, सबसे अच्छी चीज मुझे परफॉर्मेंस के अंदर लगी है वो है कि इसके अंदर एनिमेशन मिलते हैं। कंपैरिजन के तौर पे नॉट के अगल बगल आपको दिखाता हूं, देखो कितने तगड़े स्मूथ एनिमेशन आपको इसके अंदर मिल जाते हैं। ऐप ओपनिंग, क्लोजिंग, इससे क्या होता है ना, थोड़ा सा आपको प्रीमियम फील, थोड़ा सा ज्यादा मजा यूज करने में डिवाइस को आता है कंपेयर जैसे मैंने देखा है विदाउट एनिमेशन वाले डिवाइस में। बट इसका थोड़ा सा प्लस साइड भी है, थोड़ा सा नेगेटिव साइड भी है। नेगेटिव क्या है, क्योंकि देखो यार प्रोसेसर बहुत तगड़ा नहीं है और रीड एंड राइट स्पीड भी थोड़ी सी कम वाली मिलती है, तो उस साइड में ना आपको इसके अंदर यूआई शटर जो है, एनिमेशन शटर जो है अटकने वाले, वो काफी जगह पे नोटिस होंगे जब आप बहुत ज्यादा चीजें हैवी वाली एक साथ इसके अंदर करने लगोगे तब। अब देखो जैसे ऐप ओपनिंग मैंने करके दिखाई आपको, देखो क्विकली क्विकली सारे ऐप ओपन हो जाते हैं, ज्यादा कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन लगातार मैंने ढेर सारे ऐप्स ओपन करे ना, वहां पे आप देखोगे यूआई एनिमेशन में थोड़ा सा अटकने वाला पन आपको वहां पे फील होता है। ये चीज आपको थोड़ी सी यहाँ पे जरूर से मिलेगी कि हाँ यूआई शटर्स वगैरह आपको मिलते हैं। मतलब अगर आपको परफॉर्मेंस ज्यादा बेटर चाहिए, आई थिंक यहाँ पे नॉट आपको ज्यादा बेटर परफॉर्मेंस निकाल के देता है, ये क्लियर रहता है। इवन अगर आप एडिटिंग वगैरह भी करना चाहते हो तो ज्यादा बेटर वहां पे मिलेगी। लेकिन इसके अंदर भी ऐसा कोई ये नहीं है कि आपको एडिटिंग कराएगा नहीं, ये नहीं है कि इसके अंदर आप गेमिंग नहीं करोगे। तगड़ी वाली ये चीज है कि एचडीआर के अंदर भी सिक्सटी एफपीएस वाली गेमिंग आप इसमें कर सकते हो। ऑप्शन अनलॉक मिल जाता है, करो ना करो वो तो भाई आपके ऊपर है। देखो नॉर्मल स्मूथ में मैंने जब तक करके देखी है, अगर आप एकदम हॉट ड्रॉप करते हो तब तो ये जरूर से गिर जाता है। थर्टी, थर्टी फाइव एफपीएस तक मैंने देखा है कि यार जो एफपीएस है इसका ड्रॉप हो जाता है। बट अगर आप नॉर्मल कैजुअल गेमिंग कर रहे हो सिक्सटी एफपीएस वाली, तो आपको अच्छे से फिफ्टी एफपीएस, फिफ्टी फाइव एफपीएस के अराउंड जो है करा के दे देता है। इतना मैं क्लियर कट आपको बोल देता हूं। देखो अगर आप हैवी चीजों में ज्यादा रहते हो, ज्यादा हैवी गेमिंग करनी है, ज्यादा हैवी वीडियो एडिटिंग करनी है, तो ये डिवाइस उतनी अच्छी तरीके से हैवी वाली जो चीजें हैं वो नहीं करा पाएगा आपको। नॉर्मल चीजों में आपको निराश भी नहीं करेगा, तो ये चीज इसके साथ रहती है। ऑल्दो हीटिंग वाली समस्या भी मुझे इसके साथ फेस नहीं हुई है। देखो गर्मी तो अभी इतनी बढ़ चुकी है कि 50 डिग्री तो बाहर ही है, तो फोन भी जरूर से हीट होता ही है। अब नॉर्मल यूज में तो फोन में हीटिंग वगैरह नहीं मिली, लेकिन हाँ अगर आप गेमिंग वगैरह करोगे थोड़ा सा वार्म ये जरूर से फील होने लगेगा। बट जो बात रहती है सॉफ्टवेयर की, जो यूआई की, क्योंकि कुछ लोगों को लगता है कि motorola अभी भी सिर्फ ये हिलाने वाले फीचर्स में ही रह चुका है। बट नो यार, moto ने इस बार हेलो यूआई का जो है अपडेट दिया है, थ्री प्लस फोर ईयर्स का अपडेट का प्रॉमिस किया है। अपडेट कितने रेगुलर आएगी ये तो यार देखने वाली चीज़ होगी, बट इतना ज़रूर से कहूँगा कि क्लीनर साइड में आपको ये फ़ोन मिलता है और इतना भी ज़रूर से कहूँगा कि फीचर्स भी बहुत अच्छे मिलते हैं। सबसे पहले अगर आप देखोगे यहाँ पे आपको जो नोटिफिकेशन सेंटर है ये चेंज हो जाता है, थोड़ा सा आपका आईओएस इंस्पायर्ड ज़्यादा रहेगा, जो कि यार यूज़ करने में अच्छा रहता है। बट अगर आप चाहो तो इसको पुरानी स्टाइल में ऑफकोर्स चेंज भी कर सकते हो। फीचर्स वगैरह की बात रही, moto सिक्योर का फीचर मिल जाता है जिसमें सिक्योर फोल्डर है, नेटवर्क प्रोटेक्शन है, फिचिंग डिटेक्शन है, ऑटो लॉक वगैरह करने वाले आपको काफ़ी सारे फीचर मिलते हैं। इवन जो moto के कस्टमाइजेशन है, पर्सनलाइजेशन के अंदर वो भी आपको मिल जाएंगे, भले ही वो लॉक स्क्रीन कस्टमाइजेशन हो, कलर्स हो, थीम्स वगैरह आप अलग चूज कर सकते हो, उस तरीके के बहुत सारे कस्टमाइजेशन है। गेस्चर्स वगैरह का सपोर्ट आपको यहाँ पे मिल जाता है, जो कि अलग अलग चीज़ें आप यहाँ पे कर सकते हो। और moto सिक्योर के अंदर ना अगर आप चाहो ऐप को लॉक करना या डुअल ऐप बनाना, वो भी उसी के साथ ही आप यहाँ पे कर लोगे। बट अगेन आप ध्यान रखना कि इसके अंदर जो है गूगल डायलर मिलता है, कॉल रिकॉर्डिंग अनाउंसमेंट हो जाती है। बट अगर आप सेटिंग में जाके इसमें चेंज करोगे ना, कॉल रिकॉर्डिंग में आप बीप वाला ऑप्शन आ गया है तो वो आप चेंज कर सकते हो, तो उधर साइड में थोड़ा सा बेटर रहता है। बट ऐसा नहीं है कि इसके अंदर बग नहीं मिलते हैं, बग्स भी आपको इसके अंदर मिल जाएंगे। सबसे पहले तो मैंने नोटिस किया ना, वही जो कंट्रोल सेंटर है वो कभी-कभी ओवरलैप हो जाता है। कंटेंट अगर आप कुछ वॉच कर रहे हो तो उसके साथ ओवरलैप हो जाएगा। जो बैटरी स्टैट्स है वो बिल्कुल उल्टे सीधे यहाँ पे इसके अंदर निकल के आते हैं। जितना मैंने यूज़ करा वो पूरी चीज़ सही से वो बता ही नहीं पाता है, तो उधर भी थोड़ा सा वर्क है। इवन जो कैमरा यूआई है पोर्ट्रेट मोड के अंदर खास करके मैंने देखा है काफ़ी शटरी, काफ़ी लैगी टाइप वाली है, तो उधर थोड़े मोड़े बग्स हैं जिसको धीरे धीरे करके I think fix किया जाएगा, स्मूदर बनाया जाएगा, तो ज़्यादा बेटर हो जाएगा आपका डिवाइस। बट जो बैटरी है वो तगड़ी लगी है, 5000 एम एच बैटरी है और मैंने 5G के ऊपर, 4G plus के ऊपर और 4G के ऊपर भी यूज़ करा है। आराम से साढ़े छः घंटे का बैटरी बैकअप निकल के आया। वाईफाई के ऊपर यूज करोगे तो सात घंटे प्लस का आपको बैटरी बैकअप मिल जाएगा। इतना मैं जरूर से कहूंगा, आप जितना भी यूज करो साढ़े छह से सात घंटे का बैटरी बैकअप बहुत ही ईजिली इसके अंदर आप निकाल लोगे। तो बैटरी वगैरह में मुझे कोई भी समस्या फिलहाल नहीं इसके अंदर मालूम पड़ी है। इवन चार्जिंग जो है 68 वॉट की है, अराउंड अराउंड 55 मिनट प्लस टाइम ये ले ही लेता है चार्ज होने में, क्योंकि थोड़ा सा गर्म हो जाता है तो चार्जिंग भी थोड़ी सी स्लो हो जाती है, क्योंकि गर्मी वाला माहौल भी इस टाइम पे बना हुआ है, तो उस हिसाब से मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ। बाकी यार जो इन दी एंड बात रहती है कैमरास की, किस तरीके के निकल के आते हैं, क्योंकि यार तेरह मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड है, मेन सेंसर 50 मेगापिक्सल का OIS के साथ लाइटिया 700C वाला मिल जाता है और 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा भी आपको मिलता है। सबसे पहली चीज आपको यहाँ पर मैं बताऊंगा ना कि 4K 30 FPS में सभी कैमरा से वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो, मेन सेंसर से, अल्ट्रा वाइड सेंसर से, इवन सेल्फी कैमरा से वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो।
तो ये आप देख सकते हो 4K video recording इस तरीके से यहाँ पे हो रही है। अब इसी को मैं रिकॉर्ड करते मैं भी स्विच कर सकता हूँ, तो ये और वाइडर फ्रेम को जो है कैप्चर यहाँ पे कर लेता है।
So this looks very interesting और इवन इसलिए अच्छा भी है ना क्योंकि इसके अंदर स्टेबलाइजेशन भी आपको मिल जाती है। तो कुछ इस तरीके का आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। थोड़ा सा अगर मैं आपको चल के भी दिखाता हूँ तो कुछ इस तरीके का रहता है, लाइट एडजस्टमेंट वगैरह देख लो अल्ट्रा वाइड में इस तरीके से है। इसको अगर मैं वापस लाऊं तो कुछ इस तरीके का आपको यहाँ पे देखने को
मिल जाएगा। थोड़ा सा आपको यहाँ पे दौड़ के भी दिखाता हूँ तो देखो स्टेबिलिटी भी देख सकते हो आप, काफी सही यहाँ पे ओवरऑल जो है निकल के आती है। और किस तरीके की वीडियो क्वालिटी लग रही है जरूर से बताना। अभी मेरा कैमरामैन छुट्टी पे गया हुआ है, इसलिए यार एक ही हाथ से खुद ही मेरे को रिकॉर्ड कर रही है, पड़ रही है video. But do tell me ना कि ऑडियो क्वालिटी किस तरीके से आ रही है, बैकग्राउंड नॉइज यहाँ पे या विंड की नॉइज को कैंसिल आउट कर रहा है कि नहीं कर रहा है, जरूर से कमेंट सेक्शन में बता देना।
और इस जगह पे मैं जरूर से तारीफ करूंगा motorola की, यार चलो वीडियो रिकॉर्डिंग के मामले में किसी ने तो अच्छा यहाँ पे काम करा है, किसी ने तो अच्छी क्वालिटी में वीडियो रिकॉर्ड करी, किसी ने अच्छा यहाँ पे सोचा है और वीडियो रिकॉर्डिंग भी अच्छी यहाँ पे ओवरऑल निकल के आ जाती है। चाहे आपको मैं फ्रंट कैमरा में भी दिखाऊं।
बाकी यार जैसे फ्रंट सेल्फी कैमरा भी है, देख लो यहाँ पे 4K में वीडियो रिकॉर्डिंग इसमें भी आप कर सकते हो। अभी विंड की काफ़ी तेज़ नॉइज़ आप में भी आपको ना आ रही हो, लेकिन विंड बहुत तेज़ चल रही है, नॉइज़ कैंसिलेशन देख सकते हो किस तरीके से है। अभी ये स्टेबल वीडियो है तो ये मुझे अच्छा लगा कि 4K में भी एक्चुअली में आपको स्टेबिलिटी जो है आ, मिल जाती है। EIS वाली ऑफकोर्स आपको यहाँ पे मिलेगी। कुछ इस तरीके के शॉट आप यहाँ पे देख सकते हो निकल के आपको निकल के आएगा। इधर भी अगर देखें शेडो एरिया वगैरह भी सही से मैनेज कर रहा है। बस यहाँ देखो थोड़ा बियर्ड्स में ना ऐसा लग रहा है कॉन्ट्रास्टी टोन थोड़ा सा ज़्यादा दे रहा है। How do you know, आपको कैसा लग रहा है ज़रूर से कमेंट सेक्शन में बताना। बाय बाय, कुछ भी बोल दिया है इंग्लिश में।
तो ओवरऑल देखोगे क्वालिटी काफी ज्यादा बेहतरीन इसके अंदर आपको मिलती है। इवन अगर आप यहाँ पे अल्ट्रा वाइड कैमरा देखो, तेरह मेगापिक्सल का इसके अंदर निकल के आता है, उसके शॉट्स वगैरह देखो बहुत ही सही है। हाँ, थोड़े से कॉन्ट्रास्टी नेचर के रहते हैं, लेकिन डिटेल्स वगैरह अच्छी निकल के आती है। कलर्स ट्यूनिंग वही थोड़ी सी सैचुरेटेड साइड वाली बेटर यहाँ पे आपको निकल के आती है। इवन लो लाइट की भी परफॉर्मेंस आपको अच्छी मिलेगी। अच्छी चीज ये है कि मेन और अल्ट्रा वाइड में बहुत ज्यादा कलर्स वगैरह का डिफरेंस नहीं निकल के आता है। जैसे कि मैं मेन कैमरा की भी बात कर लेता हूँ, सबसे अच्छा पॉइंट मुझे लगा, चलो पोर्ट्रेट मोड के अंदर इन्होंने अलग अलग फोकल लेंथ के अंदर क्लिक करने का ऑप्शन दिया है। आजकल अगर आप पोर्ट्रेट शॉट इसके अंदर क्लिक करोगे बड़े ही क्रिस्पी निकल के आते हैं। आउटडोर के अंदर तो डिटेल्स भी अच्छी निकल के आती है, एज डिटेक्शन भी काफी बेहतरीन इसके अंदर होता है। हाँ, लो लाइट के अंदर बहुत खास डिटेल नहीं रहेगी, लेकिन वो थोड़ा सा ऐसा रहता है ना कि आप देखो क्योंकि आर्टिफिशियली जूम करा है इसलिए थोड़ी सी डिटेल में भी कमी हो जाती है लो लाइट के अंदर, लेकिन आउटडोर में मस्त शॉट यहाँ पे मैं कहूँगा ओवरऑल निकल के आते हैं। प्रोसेसिंग अच्छी कर दी है motorola ने, क्योंकि यार जो मेन सेंसर से मैंने फोटोज वगैरह क्लिक करी है ना, सैचुरेटेड साइड में मिलती है, मतलब एकदम आई प्लीजिंग वाली मिल जाती है, जिसको आपको देख के लगे भाई इंस्टाग्राम रेडी है, जरूर से अपलोड कर दो। एचडीआर की ट्यूनिंग अच्छी हो चुकी है, कंसिस्टेंट शॉट्स वगैरह निकल के आ रहे हैं, ऐसा बिल्कुल भी फील नहीं है या मेन और जो पोर्ट्रेट मोड में है उसमें आपको कलर्स का डिफरेंस आए, क्योंकि ट्यूनिंग अच्छी है, पोर्ट्रेट मोड का एज डिटेक्शन अच्छा है, लो लाइट की भी परफॉर्मेंस यहाँ पे ओवरऑल आपको अच्छी मिल जाती है। इंडोर लाइटिंग में भी कोई ज्यादा समस्या फील नहीं हुई है। हल्के से कॉन्ट्रास्टिंग नेचर जरूर से यार फील होता है थोड़ा थोड़ा लो लाइट के अंदर, उसको भी थोड़ा फिक्स करेंगे तो ओवरऑल बहुत ही सही हो जाएगा। बट इतना मैं जरूर से कहूंगा इस बार motorola ने कैमरा डिपार्टमेंट में बहुत तगड़ा वाला इंप्रूवमेंट करा है, खास करके अपनी पोस्ट प्रोसेसिंग के अंदर। अब वैसे सेल्फी कैमरा की बात रही, बत्तीस मेगापिक्सल का मिलता है, डिटेल्स वगैरह देखो इसमें भी मस्त है आपको यार, जो कलर्स वगैरह की ट्यूनिंग है इसमें भी मस्त मिल जाती है, बट इसमें यार थोड़ा कॉन्ट्रास्टिंग नेचर ज्यादा मिलता है। मेरे बियर्ड में देखो ना एकदम ब्लैक ब्लैक थोड़ा ज्यादा आपको यहाँ पे ये फील होने लगेगा, ये लो लाइट के अंदर और आउटडोर दोनों में मैंने यहाँ पे देखा है। इसको अगर moto थोड़ा कंट्रोल करे ना तो ज़्यादा बेटर मेरे हिसाब से कलर्स वगैरह निकल के आएंगे। इवन अगर आप बैकग्राउंड में एचडीआर वगैरह भी देखोगे अच्छा रहता है। इवन पोर्ट्रेट मोड की ट्यूनिंग
एकदम बेहतरीन यार इसके अंदर निकल के आती है। देखो ओवरऑल तो ऐसा है ना कि यार डिवाइस सही लगा है, बहुत ज्यादा कोई समस्या नहीं है, बट ये यही है कुछ चीजें हैं जैसे कि U F S two point two storage है, थोड़े से एनिमेशन में कटौती है, थोड़े से बग्स वगैरह आपको मिल जाते हैं, थोड़ा सा ट्यूनिंग और हेलो ओएस की बेटर करने की जरूरत है, बट मोस्टली चीज़ों में आप देखोगे तो करेक्ट निशाना यहाँ पे लगा हुआ है। लेकिन आप अगर आपको एकदम तगड़ी परफॉर्मेंस चाहिए तो मैं इतना ज़्यादा रिकमेंड आपको नहीं करूंगा। परफॉर्मेंस ज़्यादा तगड़ी चाहिए तो आप नॉर्ड की तरफ जा सकते हो, बट उसके अलावा अगर आप देखो कैमराज मस्त निकल के आते हैं, डिज़ाइन अच्छा निकल के आ जाता है, डिस्प्ले बेहतरीन है, बिल्ड अच्छा आपको मिल जाएगा, बैटरी वगैरह भी अच्छी है, बस परफॉर्मेंस साइड में जो है आपको कैजुअल वाली ज़्यादा मिलेगी। तो बाकी यार ओवरऑल आपका डिसीजन है। इक्कीस हज़ार रुपये के प्राइस पॉइंट के हिसाब से कैमरास वगैरह, डिस्प्ले वगैरह, या अगर आपको बैटरी भी बताऊं तो अच्छी मुझे यहाँ पे लगी है। बाकी अगर आपका कोई भी प्रश्न है एज यूजुअल कमेंट सेक्शन में जाके आप पूछ सकते हो। वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर जरूर से कर देना। पता है ये दो बार मैंने रिकॉर्ड करी है क्योंकि एक टाइम यार मैंने कैमरा ऑन करना भूल गया था, बट अच्छे से रिकॉर्ड हो गई है, सारी इन्फो भी आपको बता दी है। कोई और चीज़ जानना चाहते हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर से बता देना। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Till then take care, bye bye, जय श्री राम।